हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम fintaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। एंड आज आपके साथ Finance Act 2021 की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि ITC से रिलेटेड है वो डिस्कस करने वाला हूं। सेक्शन नंबर 16 के अंदर एक क्लॉज ऐड हुआ था Finance Act 2021 से। Section 16 subsection 2 clause number AA जो है वो Finance Act 2021 ने ऐड किया था। क्या बोलता है ये सेक्शन और कैसे ये 36(4) से के साथ में काम करेगा और दोनों में क्या कॉन्ट्राडिक्शन आने वाला है वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। विदाउट एनी फर्दर do करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा disclaimer. Section number 16 subsection 2 clause AA जो कि ऐड हुआ है Finance Act 2021 में, अभी तक गवर्नमेंट ने नोटिफाई नहीं किया है वो, और वो गवर्नमेंट जब CBIC उसको नोटिफाई करेगी उस डेट से वो अप्लाई होगा। बट the problem is, जब भी वो अप्लाई होगा तो उससे आपको प्रॉब्लम आ सकती है, एक टैक्स पेयर को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, और खासकर जब आप provisional ITC क्लेम करेंगे तो वहां पर आपको जो है दिक्कत आ सकती है। कैसे दिक्कत आ सकती है, चलिए सबसे पहले समझते हैं section number 16 subsection 2 clause AA के अंदर क्या लिखा हुआ है। एज पर this clause एक कंडीशन, सेक्शन 16 में बेसिकली कंडीशन एंड रिस्ट्रिक्शन बताई हुई है सबसेक्शन 2 के अंदर, जहां पर उन कंडीशन को सेटिस्फाई करके ही आप ITC क्लेम कर पाते हैं। वहां पर clause AA के अंदर एक कंडीशन डाली है Finance Act 2021 ने कि अगर आपके supplier ने अपनी आउटवर्ड सब स्टेटमेंट जो होती है, मतलब उसने अपनी GSTR 1 file कर दी है और वो आपके GSTR 2A and 2B में रिफ्लेक्ट हो गया है, वही ITC आप क्लेम कर पाएंगे। मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं, वो आप केवल वही ITC claim कर पाएंगे जो आपके 2A और 2B के अंदर रिफ्लेक्ट हो रहा है। नाउ यहां पर एक छोटी सी प्रॉब्लम ये आ जाएगी, अगर आप रूल 36(4) को ध्यान से पढ़ें तो वहां पर आपको प्रोविजनल बेसिस पर भी ITC मिल जाता है 5% ऑफ eligible ITC। Rule 36(4) बोलता है कि जो आपका एलिजिबल ITC है, वहां पे एलिजिबल ITC का मतलब होता है वो ITC जो आपके 2A या 2B के अंदर आ रहा है ना। उन दोनों में से क्या लेना है उसमें अभी हम उस बहस में नहीं जाएंगे कि हमको 2A follow करना है 2B follow करना है। उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, ऊपर आई बटन में जाके आप चेक कर सकते हैं। हमारा पॉइंट ये है, रूल 36 बोलता है एलिजिबल ITC यानी वो ITC जो 2A या फिर 2B के अंदर आ रहा है उसका 5% आप प्रोविजनल बेसिस पर क्लेम कर सकते हैं। Now the problem is, मैंने काफ़ी सारे आर्टिकल्स पढ़े, काफ़ी रिसर्च की जब मैंने इन दोनों सेक्शंस के ऊपर, तो काफ़ी जगह पर यह बोला हुआ है कि जो section 16 subsection 2 clause AA है वो जो है बैकिंग प्रोवाइड कर रहा है, वो स्टैट्यूटरी बैकिंग प्रोवाइड करता है रूल 36(4) को। बट मेरे हिसाब से वो rule 36(4) की थीम को ही कंप्लीटली खत्म कर देता है। रीजन बीइंग, वहां पर लिखा है कि आप ITC क्लेम नहीं कर पाएंगे प्रोविजनल बेसिस पर जब तक आपके 2A 2B के अंदर नहीं आता है। और rule 36(4) जो है उससे जस्ट उल्टी बात बोलता है कि आप प्रोविजनल बेसिस पर ITC क्लेम कर सकते हैं।
नाउ जिस डेट से, क्योंकि अभी जो section 16 subsection 2 clause A है वो नोटिफाई नहीं हुआ है, बट जैसे ही वो नोटिफाई होगा तो प्रॉब्लम आ सकती है, आप प्रोविजनल बेसिस पर ITC नहीं क्लेम कर पाएंगे। रीजन बीइंग कि जब भी एक सेक्शन और रूल में कॉन्ट्राडिक्शन होता है तो सेक्शन जो होता है वो प्रिवेल करता है, सेक्शन हमारा ओवरराइड करता है। एंड रूल 36(4) की वैल्यू मेरे हिसाब से, मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, rule 36(4) की वैल्यू जो है ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी अगर section 16 subsection 2 clause AA applicable हो जाता है विदाउट एनी अमेंडमेंट। मेरे हिसाब से वहां पर एक अमेंडमेंट लानी चाहिए, वहां पर एक प्रोविजन को ऐड करना चाहिए कि प्रोविजनल बेसिस पर जो है वो अलाउ करेंगे। बट Finance Act में कोई भी प्रोविजो ऐड नहीं था। जो वो क्लॉज ऐड हुआ है वहां पे स्ट्रिक्टली लिखा है कि वो आपसे आपके supplier ने अपनी आउटवर्ड सप्लाई में फर्निश करी हो और वो आपसे कम्युनिकेट हो गया हो। कम्युनिकेशन का मेथड क्या होता है, हमारे 2A या 2B के अंदर वो रिफ्लेक्ट हो गया हो। सो provisional ITC claim करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल, और मेरे हिसाब से मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था लास्ट ईयर जब गवर्नमेंट ने बोला था कि हम 20% प्रोविजनल देंगे, उसके बाद इन्होंने 10% करा, फिर इन्होंने 5% प्रोविजनल बेसिस पर करा। तो करंटली आप 5% प्रोविजनल बेसिस पर कर सकते हैं। और क्योंकि अभी तक जो section 16 subsection 2 clause AA notify नहीं किया है CBIC ने, तो अभी तो आप कर सकते हैं रूल 36 को फॉलो, प्रोविजनल बेसिस पर अपना ITC claim कर सकते हैं। बट कुछ टाइम के बाद जैसे ही section 16 subsection 2 clause AA government ने नोटिफाई किया, प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। सो ये गाइज आपको एक छोटी सी अपडेट देनी थी और ये मेरा अपना पर्सनल एनालिसिस है जो कि मैंने किया है इन दोनों ही सेक्शंस का। सो होप सो आपको एक ओवरव्यू मिल गया होगा। गाइज ये थी एक इंपॉर्टेंट अपडेट और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। देखना ये होगा गवर्नमेंट इस सेक्शन को कब नोटिफाई करती है, क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि गवर्नमेंट पूरे पूरे साल जो है वो सेक्शन नोटिफाई ही नहीं करती है। Finance Act में डाल दिया बट नोटिफिकेशन आती ही नहीं है उसकी। और इसमें भी यहाँ पर अब प्रॉब्लम ये है कि provisional ITC का कंसेप्ट ही खत्म हो जाएगा। सेक्शन 41 जो होता है वो प्रोवाइड करता है provisional ITC का concept with some restrictions and conditions. But अगर गवर्नमेंट सेक्शन 16 के अंदर ये वाला क्लॉज इंसर्ट कर तो दिया है, जब नोटिफाई करती है तो वहां पर provisional ITC वाला जो कंसेप्ट है वो gst से ऑलमोस्ट डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली खत्म ही हो जाएगा। और मुझे बिल्कुल मैंने पहले ही आपके साथ डिस्कस किया हुआ कि गवर्नमेंट धीरे धीरे इसी स्टेप की तरफ जा रही थी। सो गाइज आशा करता हूँ आपको ये एनालिसिस जो है पसंद आया होगा। Thank you so much for joining today session, have a great time. और हाँ गाइज, साथ ही साथ मैं course के बारे में बताता हूँ, जो हमारा gst का course था वो बिल्कुल डिटेल हो चुका है, कंप्लीट course हो चुका है। वहाँ पर हमने ये सारी चीज़ें ऑलरेडी डिस्कस की हुई हैं। लॉ के सारे provisions including demand recovery, scrutiny, inspection, search, seizure, 132 का प्रोसिक्यूशन जो होता है, उसके साथ साथ पावर टू अरेस्ट, जितने भी बेसिक से लेकर के एडवांस तक, डिमांड रिकवरी सेक्शन 73, 74 course जो है gst का बिल्कुल ही एडवांस हो चुका है। सारे लॉ प्रोविजंस Finance Act 2021, सारी नोटिफिकेशंस उसके अंदर अपडेट हैं, प्लस प्रैक्टिकल पार्ट जो है वो सारा कवर है, रिटर्न फाइलिंग R1, 3B, और हाँ उसमें भी एक अपडेट है, GSTR 9 और 9C जो है वो बहुत ही जल्दी अपडेट होने वाली है।
Finance Act 2021 में। सो course पूरा ही अपडेट हो चुका है, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है। Thank you so much guys for joining today session. आशा करता हूँ आपको एक छोटा सा analysis section number 16 subsection 2 clause AA plus rule number 36(4) का समझ आया होगा, पसंद आया होगा। Have a great time, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।